को लेकर कुछ दिन पहले ही इसे प्राथमिकता से प्रकाशित किया गया था कि इस मार्ग को परिवर्तित करने के बाद डेंजर रोड यातायात के दबाव को सहन नहीं कर पा रहा है और यहाँ कभी भी कोई हादसा घटित हो सकता है। और अभी कुछ दिन ही बीते थे और यहाँ चावल की बोरियों से भरा एक ट्रक डेंजर रोड से गुजरने के दौरान रोड पर पलट गया। हालांकि इसमें कोई जनहानि तो नहीं हुई, किंतु ट्रक चालक को मामूली चोटें आई, ऐसे सूत्रों से जानकारी लग रही।
आपको बता दें कि सरेखा तथा गर्रा रेलवे क्रॉसिंग पर बन रहे रेलवे के ओवरब्रिज के निर्माण कार्य के चलते भारी वाहनों के लिए डेंजर रोड मार्ग को वैकल्पिक मार्ग के रूप में शुरू किया गया, लेकिन इस परिवर्तन के कुछ दिनों बाद ही डेंजर रोड मार्ग पर हादसा हो गया। गुरुवार को सरेखा की दिशा से जा रहे धान से भरा ट्रक अनियंत्रित होकर पलट गया। इस घटना में ट्रक चालक को सर में गहरी चोटें आई, जिसका जिला अस्पताल में उपचार किया गया। हादसा गुरुवार सुबह छह बजे का बताया जा रहा है। हादसे के बाद चालक को अस्पताल लाया गया, जहां उसके सर में टाँके लगे और छुट्टी भी दे दी गई। हादसा कैसे हुआ और धान की बोरियों को नुकसान हुआ है, इसकी पुलिस ने अभी अधिकृत जानकारी नहीं दी। हालांकि इस हादसे के पीछे डेंजर रोड पर अब हालिया सड़क सुधार कार्य की खराब गुणवत्ता को बड़ी वजह माना जा रहा है। भारी वाहनों की आवाजाही के लिए बनाए गए इस मार्ग के निर्माण में निम्न गुणवत्ता बरती गई, जिससे कुछ दिनों बाद ही यह मार्ग भारी वाहनों की आवाजाही झेल नहीं पा रहा है। डेंजर रोड धीरे धीरे क्षतिग्रस्त होकर अब उखड़ने लगा है। डेंजर रोड के कुछ स्थानों में भरण धंसने से वाहन पलटने का भी डर था, जो गुरुवार को हादसे का कारण बन गया। गनीमत रही कि इस हादसे में किसी की गंभीर क्षति या जनहानि नहीं हुई। अब देखना यह होगा कि घटना के बाद जिला प्रशासन इस रोड पर किस प्रकार की सावधानी बरतने के निर्देश जारी करते हैं या फिर पुनः इसी प्रकार से इस मार्ग पर भारी वाहन की आवाजाही बनी रहती है, क्योंकि अब धीरे धीरे डेंजर रोड भारी वाहनों की आवाजाही से अब उखड़ने लगा है। कुछ जगह भारी वाहनों की वजह से यह मार्ग नीचे की ओर धसकने भी लगा है। यही कारण है कि अब इस रोड से गुजरने वाले भारी वाहन दुर्घटना का भी शिकार हो रहे हैं।